बहुत बहुत स्वागत है आपका कंप्यूटर अवेयरनेस की सीरीज़ में। मैं हूं आपका दोस्त इंस्ट्रक्टर saurabh shukla और हम लोग देख रहे हैं NIMCET exam की तैयारी के लिए कंप्यूटर का सिलेबस, जिसमें आप पहुंचे हैं। आज का चैप्टर हमारा है Logic Gates के बारे में और Boolean Algebra के बारे में। ये बहुत ही ईजी टॉपिक ज़रूर लगता है, इसमें स्कोर भी आप कर सकते हैं, लेकिन काफ़ी सारी चीज़ें नई भी हो सकती हैं आप लोगों के लिए। सिंपल है लेकिन उनको पढ़ना ज़रूरी है अगर हमको स्कोर लाना है। तो बिना देरी के हम लोग शुरुआत करते हैं, आज इस टॉपिक को ख़त्म करते हैं। तो देखिए यहाँ पे है logic gates and Boolean algebra, दो चीज़ें हैं पर दो से ज़्यादा चीज़ें आपको इसके अंदर मिलेंगी। सबसे पहले Logic Gates आपको ऑलरेडी शायद पता भी हो, लेकिन एक बार रिवाइज कर लेते हैं। Logic Gates क्या है? बेसिकली जो सर्किट्स बनाए जाते हैं ना, उसके अंदर हम कुछ खास तरह के डिजिटल एलिमेंट्स का इस्तेमाल करके सर्किट डिज़ाइन करते हैं छोटे छोटे। वो छोटे छोटे सर्किट्स ही गेट्स होते हैं। ये गेट्स वोल्टेज लेवल को मैनिपुलेट करते हैं, जिसका डेटा रिप्रेजेंटेशन हम करते हैं। मतलब वोल्टेज लेवल से हम क्या करते हैं, बेसिकली डेटा का रिप्रेजेंटेशन करते हैं, जीरो वन को रिप्रेजेंट करते हैं। इस वोल्टेज लेवल को मैनिपुलेट करने का काम ये Logic Gates करते हैं। अब ये Logic Gates कौन कौन से हैं जिनको हमें पढ़ना है? सबसे पहला गेट है जिसको हम बोल रहे हैं ANDgate. ये ANDgate डायग्राम्स में ऐसा बनाया जाएगा जैसे डी बनाते हैं आप, तो डी जैसा आप इसको बना दीजिए और इसमें दो इनपुट्स होते हैं। इनपुट को मैंने ए और बी नाम दे दिया है। ये इनपुट ज़ीरो भी हो सकता है और वन भी हो सकता है। इसी तरीके से ये वाला इनपुट भी ज़ीरो या वन हो सकता है, पर आउटपुट एक निकलेगा जिसको हम डिनोट कैसे करते हैं बुलियन एक्सप्रेशन में, ए डॉट बी या सिंपली ए बी लिख देते हैं। तो ये इसका आउटपुट है। इसी तरीके से इसका हम अगर ट्रुथ टेबल बनाएंगे जिससे हमें इसका बिहेवियर पता चलेगा, तो वो क्या है कि अगर ए और बी दोनों ज़ीरो ज़ीरो हैं, ए ज़ीरो आता है, बी ज़ीरो आता है, तो आउटपुट में भी ज़ीरो आएगा। यही बात मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। I hope आपको ये अच्छी तरीके से दिखाई दे रही है, नहीं दिखाई दे रही तो थोड़ा सा जूम कर देता हूँ मैं। आप यहाँ पर अब देख पा रहे होंगे कि ये चीज़ जो है ज़ीरो ज़ीरो का ज़ीरो आ रहा है, और अगर यहाँ से ज़ीरो है और यहाँ से वन है तो भी ज़ीरो आएगा। दोनों जब वन होंगे तभी यहाँ से वन आएगा। ये एंड की एंड का बिहेवियर है। तो देखो दोनों वन है तो वन आ रहा है, बाकी हर केस में ज़ीरो ही आ रहा है। अब ये लिखने में इस तरीके से लिखा जाएगा कि जो बुलियन फंक्शन बना एफ, एफ नाम दे दिया मैंने उस फंक्शन को, equals to A dot B, इस तरीके से हम लिखते हैं इसको। अब ऐसे ही एक लॉजिक गेट होता है और, और का डायग्राम आप दो तरीके से बनाते हो और आपको एग्जाम में भी दोनों तरीके के दिख सकते हैं, आप उसमें कंफ्यूज मत होइएगा। जैसे डी बनाते हैं वैसे ही बना रहे हो, लेकिन यहाँ पर थोड़ा मैंने कर्व दे दिया है, बस इसमें ये स्ट्रेट लाइन है, इसमें ये कर्व है, ये फ़र्क है दोनों में। बाकी ये डी जैसा ही है। कई बार ये डी जैसा नहीं बनता, इस तरीके से बनता है, ठीक है, पर यहाँ कर्व होगा ये कंफर्म है।
अब ये ए और बी दो इनपुट हैं और आउटपुट में जो आ रहा है उसको लिखते हैं ए प्लस बी, इसलिए इसको हम लिखेंगे F equals to A plus B. तो प्लस से आप और ऑपरेशन डिनोट करते हैं, डॉट से आप एंड ऑपरेशन डिनोट करते हैं। इसका बिहेवियर कैसा है, दोनों जीरो हैं तो रिजल्ट जीरो आएगा, एक भी वन है तो रिजल्ट वन आएगा। तो दोनों वन है तो भी वन आएगा, एक वन है तो भी वन आएगा, दोनों जीरो है तो जीरो आएगा। नॉट गेट का कैसा रहता है, नॉट गेट में एक ही इनपुट होता है, इसको हम डिनोट कैसे करते हैं, इस तरीके से ट्राइंगल जैसा हम बना देते हैं और ये एक सर्कल बनाना ज़रूरी है, पर यहाँ पर जो भी इनपुट आएगा उसको ये इन्वर्ट कर देगा, मतलब कि वन है तो ज़ीरो हो जाएगा और ज़ीरो है तो वन हो जाएगा। इसको लिखते कैसे हैं, एफ ए बार। अब इसको कई बार ए बार लिखते हैं, ए डैश भी लिख देते हैं, या कई बार इस तरीके से भी लिख देते हैं। अब वो तीनों तरह के नोटेशन वैलिड है, कुछ भी आ सकता है। मैंने यहाँ पर ये बार वाला नोटेशन लिखा है। फिर अगला है एक्सॉर। एक्सॉर कैसा रहता है, सेम वैसे ही जैसे और बनाते हो वैसे ही बनाते हो, बस इसमें एक एक्स्ट्रा कर्व आप डिनोट करते हो। यहाँ पर ये देखो, ये एक्स्ट्रा कर्व है, चाहे ऐसे बनाओ चाहे ऐसे बनाओ, ये और है, इसके पीछे एक ऐसे लगा दोगे तो ये एक्सॉर कहलाने लगेगा, ठीक है। और एक्सॉर को डिनोट कैसे कर रहे हैं, ये ए और बी इनपुट है यहाँ पर, और ए प्लस बी में प्लस पे आप सर्कल बना दोगे तो ये एक्सॉर है। इधर सर्कल नहीं बना है, इधर सर्कल बना है इसके ऊपर, बस इतना अंतर है सिंबल में। तो F equals to A plus B हमने लिखा हुआ है, लेकिन ये सर्कल बना है तो ये एक्सॉर है, ए एक्सॉर बी। अब ए एक्सॉर बी में क्या होता है, दोनों इनपुट्स अगर अलग अलग हैं तो रिजल्ट वन आएगा, मतलब एक जीरो है एक वन है तो वन आएगा, और दोनों सेम है, दोनों इनपुट सेम है, जैसे दोनों जीरो हैं तो जीरो आएगा, दोनों वन है तो भी जीरो आएगा। तो दोनों अगर अलग अलग होंगे तो ही वन आएगा, अदरवाइज जीरो आएगा। फिर अगला है NANDgate. ये एंड के साथ नॉट लगा दिया है, यानी एंड का जो रिजल्ट आता था उसको उलट दिया है। तो एंड का रिजल्ट क्या आता था, ये एंड, ये एंड का बिहेवियर था ऊपर, इसमें दोनों वन थे तो वन आता था, बाकी सब जगह जीरो आता था। नैंड क्या कर देगा, इसको उलट देगा, जहाँ जीरो आता था वहाँ वन आ जाएगा, यहाँ जहाँ वन आता था वहाँ जीरो हो जाएगा। तो देखिए ये तीनों जगह पर वन आ गया है और यहाँ जीरो है। और नॉर क्या करेगा, और के रिजल्ट को पलट देगा, यानी कि इस तरीके से हम डायग्राम बनाएंगे, जैसे और बनाते हैं बस आगे एक सर्कल लगा देंगे, जहाँ पे और जीरो देता था, कब जीरो जीरो पे जीरो आता था, यहाँ वन आ जाएगा, और जहाँ पे वो वन देता था इन तीनों केस में वहाँ पे जीरो आ जाएगा। इसको डिनोट कैसे कर रहे हैं, यहाँ पर ए प्लस बी के ऊपर बार लगाया, यहाँ पर ए इंटू बी के ऊपर बार लगाया हुआ है। तो ये नैंड का हो गया, ये नॉर का हो गया। इसी तरीके से एक बफर गेट भी हम बोलते हैं। बफर गेट क्या करता है, जो इनपुट है वही आउटपुट आ रहा है, कुछ भी अंतर नहीं है, तो एफ इक्वल्स टू ए बोलेंगे। ज़ीरो है तो ज़ीरो आ रहा है, वन है तो वन आएगा। तो ये है हमारे Logic Gates. आई होप आपको क्लियर होंगे, सिंपल है। अब हम लोग बात करते हैं लॉजिक सर्किट की। अब ये लॉजिक सर्किट क्या होता है? Logic Gates तो समझ में आया, लॉजिक सर्किट भाई लॉजिक गेट की सहायता से आप सर्किट बनाते हो। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने एक सर्किट बनाया है, ये सर्किट में ये गेट्स यूज़ करें, अलग अलग तरह के सिंबल से आपको पहचानना है कौन सा गेट कौन सा है, ठीक है। सबके बिहेवियर भी आपको याद होने चाहिए। और उसके बाद फिर एबीसी का कुछ ये इनपुट लाइंस हैं, ये इनपुट जा रहा है तो फाइनली आउटपुट क्या आया ये आपको बताना है। मान लीजिए आपको सवाल इसी तरीके का दे दिया जाए, ये आपको डायग्राम दे दिया जाए और आपको बोला जाए कि ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू ज़ीरो है, सी की वैल्यू वन है, तो बताओ यहाँ से आउटपुट क्या आएगा, ठीक है। ऐसा सवाल आ सकता है। तो इसके लिए हम ट्रुथ टेबल बना लेते हैं, जिससे कुछ भी सवाल आएगा हम उसका आंसर दे सकते हैं। तो क्या क्या हो सकता है? हो सकता है यहाँ पर ज़ीरो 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 हो, हो सकता है ज़ीरो ज़ीरो वन, क्या आठ कॉम्बिनेशन हो सकते हैं अगर तीन इनपुट्स हैं हमारे पास, zero one zero, zero one one, one double zero, one zero one, one one zero and triple one, ये आठ कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। अब देखो ज़रा, अगर तीनों ज़ीरो जा रहे हैं तो एंड से कितना निकलेगा अगर तीनों ज़ीरो। अब अब इसको थोड़ा सा टाइम लेके आपको करना पड़ेगा सॉल्व। ये सी वाला इनपुट है, ये वाला जो है ये ए वाला इनपुट है, ठीक है, ये ए वाला इनपुट है और ये सी वाला इनपुट है। तो इस पे भी ज़ीरो है, इस पे भी ज़ीरो, अभी सभी पे ज़ीरो आ रहा है ना, तो यहाँ से भी ज़ीरो निकलेगा क्योंकि ये ANDgate है। अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है तो मैं यहाँ लिखता जाता हूँ, दिस इज ANDgate, ठीक है, this is what, this is nor gate, this is what XOR gate, this is or gate, this is NAND, ठीक है, दिस इज एंड. क्लियर? इस तरीके से। तो ये जो ANDgate बन रहा है ये तो क्या करेगा, दोनों ज़ीरो है तो ज़ीरो ही देगा, यहाँ पर, यहाँ पे भी ज़ीरो आया, ठीक है। और यहाँ से क्या आएगा, यहाँ पे नॉर है, नॉर मतलब और के अपोजिट जाएगा। और में क्या होता है, दोनों ज़ीरो है तो वन ज़ीरो आता है, पर यहाँ नॉर है तो वन कर देगा, तो यहाँ से वन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से वन है, यहाँ से ज़ीरो है, तो यहाँ से क्या निकलने वाला है, यहाँ से वन निकलने वाला है, ठीक है। तो इस एंड में तो वन जा रहा है। और इधर पे देखें एक्सॉर, एक्सॉर में क्या आना है, दोनों ज़ीरो हैं, सेम है, तो रिजल्ट ज़ीरो आएगा, ठीक है। यहाँ से ज़ीरो जा रहा है, ज़ीरो और वन नैंड है, तो एंड में क्या होता था, एंड में ज़ीरो वन पे ज़ीरो आता था, पर नैंड क्या कर देगा, उसको वन बना देगा, तो दोनों वन आ रहे हैं तो इधर वन आएगा, तो इसका मतलब इस जगह पर आएगा वन। क्लियर हुआ? अब जैसे मैंने इसको किया है ना, आप वीडियो को पॉज करिए और पूरा बना के बताइए, उसके बाद फिर वीडियो को रिज्यूम करिएगा, मैं इसको आपको करके बताऊंगा, ठीक है। आपने कर लिया होगा। देखो इसको मैं एक और तरीके से लिख सकता हूँ, जैसे ये एंड लिखा हुआ है ना, तो मैं लिख सकता हूँ A and C, basically A और सी जो है ना, इनके इनके बीच में एंड हो रहा है, तो ए सी लिखा हुआ है। और दूसरा ये जो नॉर लिखा हुआ है ना, नॉर, नॉर का सी और बी के इनपुट से आ रहा है, तो नॉर नहीं है, हाँ नॉर है, तो इसको लिखेंगे बी प्लस सी इस पे बार, ठीक है। और इन दोनों के बीच में और हो रहा है क्योंकि ये और लगा हुआ है ना यहाँ पर। ये मैं ऐसा एक्सप्रेशन लिख रहा हूँ तो फास्ट होगा अभी कैलकुलेशन। इसका जो वैल्यू बन रही है वो इसके साथ और होने वाली है। ये जो पूरा मैंने अभी निकाला, ये पूरा मैंने निकाला है, ये एक्चुअल में इसका जो रिजल्ट आएगा वो यहाँ आएगा, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ ये है, ये चीज़ ये है, और इन दोनों से जो रिजल्ट आने वाला है वो इस पूरे का रिजल्ट है। तो ये इसका एक्सप्रेशन मैंने बना लिया है। और इसी तरीके से अब मुझे इसका एक्सप्रेशन बनाना है तो वो इन दोनों के इनपुट से आ रहा है। तो ये तो हमें मालूम है बी प्लस सी, ठीक है, क्या है बी प्लस सी बार, तो ये तो हो गया नॉर। फिर ये एक्स और कैसे लिखेंगे, तो एक्स और ये ए और बी के बीच में हो रहा है, तो ए प्लस बी, ठीक है, ऐसा हो गया। और इन दोनों के बीच में हो रहा है नैंड, इन दोनों के बीच में, तो एंड करो और फिर जो रिजल्ट आया उसको इन्वर्ट कर दो। तो ये जो आया इन दोनों के बीच में एंड हो रहा है, यानी डॉट लगा दिया मैंने। ये है हमारा एक्सप्रेशन और इसको हमें सॉल्व करना है। अब आप देखते जाओ, ज़ीरो ज़ीरो वन लिखा हुआ है, अब इसको कर लो आप, इसको आप कर लो। ये है लेंदी, लेकिन हम इसके आगे एक मेथड पढ़ेंगे जिसमें हम इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, और जब इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई कर देंगे तो और ईजी हो जाएगा, लेकिन अभी इसको हम करते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ ज़ीरो ज़ीरो वन है, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो वन है, तो ज़रा करते हैं इसको कैसे होगा। ज़ीरो ज़ीरो वन, तो ज़ीरो और ये तो ज़ीरो ही हो जाएगा, एक भी ज़ीरो है तो ये टर्म ज़ीरो हो जाएगी क्योंकि एंड होने वाला है इधर। और इसमें ये B plus C, B plus C क्या हो रहा, बी और सी ज़ीरो वन है, तो ज़ीरो प्लस वन तो हो जाता है वन, वन पे लेकिन नॉट लगा हुआ है तो वो ज़ीरो हो जाएगा, तो इसका रिजल्ट ज़ीरो आ रहा है। और ज़ीरो का एंड किसी के साथ भी होगा तो ज़ीरो ही आएगा, तो इधर तो ज़ीरो ही आने वाला है। अब आया समझ में, ज़ीरो वन ज़ीरो लिखा है, ठीक है, ज़ीरो वन ज़ीरो, तो ए तो ज़ीरो ही है, ए ज़ीरो है तो ये पहली वाली जो टर्म है वो तो ज़ीरो ही रहने वाली है। दूसरे वाला है B plus C, B plus C यानी कि one plus zero, one plus zero one होता है, फिर ये ज़ीरो, तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो इसका रिजल्ट भी ज़ीरो आ रहा है। क्लियर, इससे फास्ट हो गया ना। अब ये सर्किट्स को सिंप्लीफाई करने के लिए आपको Boolean Algebra भी पढ़ना पड़ता है ताकि उस पर ऑपरेशंस कर सकें। अब Boolean Algebra क्या है? Boolean algebra is the category of algebra in which the variable values are the truth values, मतलब ज़ीरो और वन। तो किसी भी वेरिएबल की वैल्यू या तो ज़ीरो हो सकती है या वन हो सकती है। It is use to analyse and simplify digital circuit. जैसे ये डिजिटल सर्किट बना हुआ था, अभी हमने देखा इसमें बहुत टाइम लग रहा था, तो इसको सिंप्लीफाई करने के लिए हम लोग Boolean Algebra पढ़ते हैं और it is also called binary algebra और लॉजिकल अलजेब्रा। ठीक है, बाकी आपने एक अर्थमेटिक अलजेब्रा तो पढ़ा ही हुआ है मैथ्स में। सिंबल्स क्या यूज़ करते हैं, तो नॉट के लिए हम ये चार तरीके से लिख सकते हैं, एंड को इस तरीके से लिख सकते हैं, और को इस तरीके से लिख सकते हैं। कभी आपके सवाल में इस तरह के सिंबल्स लगे हों तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसके लिए मैंने ये बता दिया आपको। देन हम बात करते हैं बुलियन एक्सप्रेशन की। तो बुलियन एक्सप्रेशन क्या है? एक ऐसा एक्सप्रेशन, एक ऐसा स्टेटमेंट जिसमें लॉजिकल ऑपरेटर्स लगे हुए हैं, यानी और लगा है, एंड लगा है, एक्सॉर लगा है, है ना, नॉट लगा है, ये सारे जो ऑपरेटर्स रहते हैं ये लगे हुए हैं और साथ में बुलियन वेरिएबल्स हैं, तो ये बुलियन एक्सप्रेशन कहलाता है। जैसे A dot B plus C, मतलब ए और बी के बीच में एंड हो रहा है और फिर जो रिजल्ट आ रहा है उसका सी के साथ और हो रहा है। ऐसी एक और एक्सप्रेशन है, ये पहला एग्जाम्पल है, ये दूसरा एग्जाम्पल है। तो इसमें क्या हो रहा है, ए बी नॉट, तो बी का रिजल्ट इन्वर्ट हो रहा है और फिर ए के साथ उसका एंड हो रहा है। इस तरीके से हमने पूरा एक्सप्रेशन बना दिया। ये बुलियन एक्सप्रेशन हो गए। अब बुलियन फंक्शन क्या है? फंक्शन होगा तो हम लोग इस तरीके से लिखेंगे कि एक फंक्शन है जिसमें ए बी सी तीन वेरिएबल्स हैं और ये उसकी वैल्यू है। तो Boolean expression can be a function, ऐसे ही हम लिख सकते हैं। इतने पोर्शन को हम देखते हैं अकेले तो हम बोलते हैं कि ये एक्सप्रेशन है, और अब हम इसको क्या बोल रहे हैं, फंक्शन बोल रहे हैं। तो function having n number number of variables, so it has two power n number of possible combinations of the given variable. ठीक है, अब ये बात थोड़ा समझने की, क्या बोल रहे हैं, एक फंक्शन है, a function having n number of variables. अब जैसे ये फंक्शन है, इसमें तीन वेरिएबल्स हैं, ठीक है, so it has two power n number of possible combination of the given variables. तो टू पावर एन क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हर एक प्लेस पे दो पॉसिबिलिटीज़ हैं हमारे पास, ज़ीरो हो सकता है, वन हो सकता है, तो एन अगर थ्री है तो two power three is eight, eight possible combinations हो सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हम बोलते हैं एक सवाल, design logical circuit and truth table for the following Boolean function. अब बुलियन फंक्शन आपको दिया हुआ है, आपको यहाँ पर क्या निकालना है, इसका लॉजिकल सर्किट बनाना है और ट्रुथ टेबल बनाना है। बहुत सिंपल है, देखिए ज़रा, ये एक्सप्रेशन आपको दिया हुआ है। सबसे पहले आपको ए दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पर ए बना लेता हूँ और एक ही लाइन जा रही है, और और प्लस मतलब और, तो प्लस और को ऐसे बना सकते हैं, ठीक है, और एक और और बना लेता हूँ मैं, दो और हैं, दो और हैं, ठीक, और दोनों और का जो ये जो दो और है ना, ये कैसे बनेंगे, ए का इनपुट इसमें जा रहा है, ठीक है, और ए नॉट बी का इनपुट इसमें जा रहा है, ए नॉट बी का भी इनपुट जा रहा है, एक मिनट एक मिनट, ए नॉट बी का भी इनपुट जा रहा है, तो मतलब एंड गेट भी लगने वाला है ना, एंड गेट भी लगने वाला है, तो एंड गेट ऐसे बनता है, ठीक है। अब एंड गेट में इनपुट क्या है, ए बार, ए बार मतलब यहाँ पे लगा दो एक नॉट, तो ए से ये इनपुट जा रहा है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया ए नॉट, इस ए का इन्वर्ट होके जा रहा है, और दूसरा क्या जाना चाहिए, बी, तो ये हो गया बी, तो ये हो गया हमारा ए बार बी, क्लियर। अब ये ए बार बी का ए के साथ और होना चाहिए, तो ये यहाँ से आ रहा है, इसके अंदर जाएगा और ये चीज़ इसके अंदर जाएगी, तो ये जो आउटपुट निकल कर आएगा इसको हम बोलेंगे A plus A bar B, ठीक है। और इसमें प्लस हो रहा है बी बार, अब बी ये रहा, इस पे हम लगा देंगे नॉट, इस पे हम लगा देंगे नॉट, ठीक है, आ, ये हो गया नॉट, ठीक। और ये जो और लग रहा है इसको थोड़ा आगे शिफ्ट कर दीजिए, ये आ रहा है इसके अंदर और ये चीज़ आ रही है इसके अंदर। इससे जो रिजल्ट निकला ये है हमारा पूरा एक्सप्रेशन एफ ए पी, पूरा एक्सप्रेशन, ठीक, इसको बोलेंगे। अब ट्रुथ टेबल बनाना है, मतलब हमें क्या करना है, इसके ए बी दो हैं इनपुट और इसका आउटपुट होगा हमारा एफ, इसकी वैल्यूज़ निकालनी है। तो इसकी वैल्यूज़ कैसे निकालेंगे, मैं यहाँ पर zero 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 one one zero one one चार लिख सकता हूँ। अब देखो जब ज़ीरो ज़ीरो होगा तो क्या रिजल्ट आएगा, ये ज़ीरो है, ठीक है, और ये तो वन हो जाएगा। अब एक भी वन है तो पूरा तो फिर वन ही आने वाला है ना, क्योंकि और हो रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे कुछ भी आए, यहाँ पे कुछ भी आए, अगर इसका रिजल्ट वन हो जाता है तो वन ही आएगा ना, तो इधर वन लिख लेता हूँ, ज़ीरो वन। अब ए की वैल्यू ज़ीरो है, बी की वैल्यू वन है, इसका मतलब ये दोनों तो गए, पर ज़ीरो वन मतलब ये वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, तो इसका इसकी वैल्यू वन आ रही है, तो ये टर्म वन आ गया। इन तीनों टर्म में से कोई एक का रिजल्ट भी वन आ जाएगा तो रिजल्ट वन आएगा, क्योंकि इनके बीच में हो रहा है और, और क्या बोलता है, एक भी वन है तो रिजल्ट वन है। अब वन ज़ीरो है, वन ज़ीरो है तो क्या आएगा, ये वन हो चुका है, बाकी कुछ भी रहे रिजल्ट तो वन ही आएगा। फिर ये शॉर्टकट है, पूरा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वन वन, ए वन हो चुका है, वन ही आएगा, तो मतलब कुछ भी आए रिजल्ट वन ही आएगा। तो अगर मैं इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करूँ ना, तो ये सिंप्लीफाई होके सीधे वन बन जाएगा। ए और बी के कुछ भी इनपुट हो कोई फर्क नहीं पड़ता।
ठीक है, अभी इसी तरह का एक और सवाल दिया हुआ है, आप इसको भी कर सकते हैं। वीडियो को पॉज करिए, पहले आप खुद बनाइए इसका लॉजिकल सर्किट, उसका फिर ट्रुथ टेबल भी बनाइएगा। चलिए अब मैं बता देता हूँ इसका। यहाँ पे सबसे पहले ए और बी के बीच में एंड हो रहा है, तो आपको एक एंड गेट की ज़रूरत पड़ेगी और एक और एंड गेट की ज़रूरत पड़ेगी जो बी और सी के बीच में, बी बार और सी बार सी के बीच में होगा। और फिर आपको आ, ओके इनके बीच में और करना पड़ेगा, तो एक और गेट की भी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। और फिर इनके ए बार और सी बार, तो इधर भी एक एंड गेट की ज़रूरत आपको पड़ने वाली है और उससे जो रिज़ल्ट आएगा उसके लिए एक और और की ज़रूरत पड़ने वाली है, ठीक है। तो इतने टोटल हमारे को गेट लगने वाले हैं। अब हम लोग इसमें बनाते हैं। सबसे पहले ए और बी, ए और बी दो बना लिए, ए और बी इसमें जा रहे हैं, इससे जो आउटपुट निकल के आ रहा है दिस इज ए बी, ठीक। अब बी बार सी करना है हमको, इन दोनों का एंड करना है, हमें यहाँ से निकाल के लाना है बी बार सी। तो बी बार सी कैसे होगा, बी का यहाँ से आ रहा है इनपुट, इस पे हम लगा देते हैं नॉट, ठीक, और फिर ये इसमें जाएगा, ठीक, और सी, सी का भी इसमें जाएगा, तो ये हो गया बी बार सी। अब तीसरा वाला देख लो, तीसरा वाला देख लो, ए बार सी बार, तो इधर आना चाहिए ए बार सी बार। तो ए बार कैसे आएगा, तो ए बार के लिए मैं यहाँ से लेकर आऊँ, मैं थोड़ा सा यहाँ से लेकर आ रहा हूँ ए बार, ए बार मतलब कि यहाँ पे नॉट लगा दो और यहाँ से जाएगा, ये ए बार हो गया। और सी बार आपको चाहिए तो सी बार यहीं से ले लेते हैं, यहाँ से ले लेते हैं, और इस पे भी हमें नॉट लगाना पड़ेगा और यहाँ से जा रहा है, ठीक है, ये आ गया। अब इन दोनों का इनपुट इस और में जाने वाला है, तो इससे जो रिजल्ट निकल कर आएगा वो इतने पोर्शन का रिजल्ट होगा। ये ए बार सी बार के साथ और होगा, तो यहाँ पर ले लीजिए, यहाँ पे ले लीजिए, बस ये हमारा फाइनल फंक्शन बन गया, दैट्स इट. अब इसका ट्रुथ टेबल बनाना है, तीन इनपुट्स हैं इसलिए ध्यान रखिए यहाँ पर ए बी सी तीन लेने पड़ेंगे, फिर फंक्शन और पॉसिबल वैल्यूज़ क्या होंगी, तो zero zero zero, zero zero one, zero one zero, zero one one, one double zero, one zero one, one one zero, one one one, ठीक है, इतने होंगे। अब अब ज़रा सोचिए, आ, इस एक्सप्रेशन में ही हम रख के डायरेक्ट बता सकते हैं। एक भी टर्म वन आ गई तो रिजल्ट वन आने वाला है। तो अगर ये दोनों ज़ीरो हैं तो ज़ीरो आएगा, पर ये दोनों ज़ीरो हैं ए और सी, तो उसके इन्वर्ट होने के कारण ये वन वन हो जाएगा, तो इधर वन आ जाएगा, तो ये फाइनली वन आएगा। ठीक, zero zero one, zero zero one का मतलब है ये तो ज़ीरो हो गया, ए बी ये भी ज़ीरो हो गया, ये बी बार सी है, तो बी बार सी का मतलब हो जाएगा ज़ीरो वन, अरे वाह, तो इधर भी वन हो गया। फिर zero one zero, zero one zero, अच्छा ये तो ज़ीरो हो गया, ज़ीरो वन ज़ीरो यानी ए ये हो गया, ये हमको वन मिल गया, ठीक है। Zero one one, zero one one, zero one one, A zero है मतलब ये तो ज़ीरो हो गया, ए बार सी बार ये भी ज़ीरो हो जाएगा, और बी बार बी बार ये भी ज़ीरो हो जाएगा, तो इसका रिजल्ट ज़ीरो आएगा। फिर वन ज़ीरो ज़ीरो मतलब ए वन है तो बी लेकिन ज़ीरो है, तो ये ज़ीरो हो गया, ए बार सी बार तो ए बार ये ज़ीरो हो गया, बी बार सी ये ज़ीरो हो गया, तो तीनों ही ज़ीरो हो गए, ये ज़ीरो है। वन ज़ीरो वन है तो ए और सी वन है, ए और सी वन है तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा, ये भी, ये बी के कारण ज़ीरो हो जाएगा, और बी बार सी मतलब ये हो जाएगा वन, तो इसका आंसर आएगा वन। वन वन ज़ीरो। अब ए और सी दो, ए और बी दोनों वन है, तो पहले ही टर्म वन हो गया तो ये वन आएगा, और इधर भी ए और बी वन है तो ये भी वन आ जाएगा। तो ये हमारा ट्रुथ टेबल बन चुका है। I hope this is clear. So let's understand some of the properties of Boolean algebra. Boolean algebra में हम लोग वन uh, मतलब हाई, वेरिएबल की वैल्यू दो ही हो सकती है, वन या जीरो। वन मतलब हाई और जीरो मतलब low. Complement of a variable inverts the value of a variable. Zero को वन कर देता है, वन को जीरो कर देता है, ये सब आपको पता है। यहाँ पे कुछ लॉज हैं, जैसे कि कम्यूटेटिव लॉ है। कम्यूटेटिव लॉ ये कहता है कि आप चाहे ए एंड बी करो या बी एंड ए करो, एक ही बात है। ए और बी करो या बी और ए करो, एक ही बात है। एसोसिएटिव लॉ क्या कहता है, ए बी सी तीनों के बीच में एंड हो रहा है, तो पहले आपने बी और सी का एंड कर दिया या ए और बी का एंड कर दिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर सेम आएगा। ऐसे ही A plus B plus C है तो आप चाहे बी प्लस सी कर लो पहले या ए प्लस बी कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर सेम आएगा। इस तरीके से एक और लॉ है हमारे पास, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। वो ये कहता है कि A and B plus C हो रहा है तो ब्रैकेट अगर ओपन करना है तो ए बी ए सी हो जाएगा, यानी A and B A and C, जो नॉर्मल अर्थमेटिक में होता था वैसे ही होगा। A plus B into C, ये ज़रा ध्यान से देखिए इसको कैसे करते हैं। इसमें फिर ए प्लस बी और ए प्लस सी हो जाता है, ये नॉर्मल से थोड़ा अलग हटके है, ये बुलियन के लिए एप्लीकेबल है। तो A plus B and C लिखा हुआ है, तो ए और ये ए और लिखा हुआ है ना, तो ए और बी कर लीजिए और ए और सी कर लीजिए और दोनों के बीच में एंड कर लीजिए। तो इसको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा आपको, बाकी तो आपको याद रहेगा। एंड लॉ क्या कहता है, अगर दो का एंड हो रहा है, ए का जीरो के साथ एंड हो रहा है तो जीरो का किसी के भी साथ एंड होगा जीरो ही आएगा, ठीक है। ए का ए बार के साथ अगर एंड हो रहा है तो ये दोनों अपोजिट है तो एक जीरो हो जाएगा, इसलिए जीरो आएगा। ए एंड वन हो रहा है तो वन का किसी के भी साथ हो रहा है तो वन तो उस पर असर डालेगा नहीं, आ, और ए की जो वैल्यू होगी वही आंसर हो जाएगा। ए जीरो होगा तो जीरो आ जाएगा, वन होगा तो वन आ जाएगा। ए एंड ए है तो फिर वो जो भी ए की वैल्यू है वही आंसर होने वाला है। और में क्या होता है, और में अगर एक भी वन है तो रिजल्ट वन होता है, तो जहाँ वन है तो वहाँ तो क्लियर है, और जहाँ वन नहीं है वहाँ पे ए की जो वैल्यू है वही आंसर होगा। यहाँ पे दोनों अपोजिट है तो एक ज़ीरो है तो दूसरा वन होने ही वाला है, इसलिए वन आएगा। यहाँ ए प्लस ए है तो जो भी ए की वैल्यू है वो आंसर आएगा। ये सब लॉज हम यूज़ करके सिंप्लीफाई करते हैं BooleanAlgebra में बुलियन एक्सप्रेशन को। इन्वर्जन लॉ क्या है, ए बार करोगे तो ए आ जाएगा। चलो ये लॉज तो बड़े सिंपल थे। एक है डी मॉर्गन्स लॉ, इसमें दो लॉ आपको पढ़ने हैं, फर्स्ट लॉ सेकंड लॉ। बहुत सिंपल तो नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ आपको सब कुछ पलट देना है। जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ए एंड बी कर रहे हैं और होल पे नॉट लगा रहे हैं, तो आप सब कुछ पलट दो। ए एंड बी हो रहा था तो ए का इन्वर्ट करो, बी का इन्वर्ट करो, दोनों के बीच में एंड हो रहा था तो दोनों के बीच में और लगा दो, और दोनों के होल पे इन्वर्ट हो रहा था तो वो मत करो, मतलब A bar plus B bar. समझ में आया नहीं आया? सुनो फिर से, मैं कह रहा हूँ हर चीज़ को पलट दो। अगर ए लिखा है तो उसे ए बार बना दो, ए बार लिखा है तो उसे ए बना दो, ठीक है। दूसरी बात, एंड हो रहा है तो उसे और बना दो, और हो रहा है तो उसे एंड बना दो, ठीक। इस पूरे पे इन्वर्जन हो रहा है तो इस पूरे पे इन्वर्जन नहीं हो रहा। ए एंड बी हो रहा है तो यहां प्लस हो गया, और हो गया। ए और बी पे इन्वर्ट नहीं था तो यहां इन्वर्ट लगा दिया, बस सब कुछ पलट दिया आपने। सेकंड लॉ भी इसी तरीके का है, बस ये रिवर्स साइड में हम देख रहे हैं, उल्टा देख रहे हैं। ए प्लस बी करना वही है, सब कुछ पलट देना है। ए प्लस बी यानी ए और बी और होल पे नॉट है, तो आप क्या करोगे, ए और बी को चेंज करोगे, ए बार बी बार हो जाएगा, दोनों के बीच में एंड लगा दोगे और होल पे नॉट नहीं लगाओगे, बस हो गया। ये है डी मॉर्गन्स लॉ, सब कुछ पलट दो, ये बराबर होता है, ये और ये सेम वैल्यू आती है। अब सिंप्लीफाई करना है किसी एक्सप्रेशन को, जैसे आपके पास लिखा है A plus B bar A, अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो आप सिंप्लीफाई कैसे कर सकते हो, A plus B bar A, इसको लिखने के कई तरीके हो सकते हैं। एक सिंपल तरीका ये हो सकता है कि आप ए को ए डॉट वन कर सकते हो, क्योंकि ए एंड वन करेंगे तो रिजल्ट ए ही आएगा, ये अभी हमने लॉ में पढ़ा। अब अगर ऐसा है तो इधर भी ए है, इधर भी ए है, तो हम क्या लिख सकते हैं, हम ए कॉमन कर सकते हैं एक, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में हम इसी का, इसको क्या लिखते हैं, इसको वापस से ये लिखते हैं, तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ मैंने लगाया जिसके कारण मैं ए कॉमन करके वन प्लस बी कर रहा हूँ, बी बार कर रहा हूँ। अब वन प्लस बी बार में क्या होता है, आपने और लॉ में ये पढ़ा है कि अगर एक भी वन है तो रिजल्ट वन आएगा, तो इसका रिजल्ट वन आ जाएगा, तो ए एंड वन हो जाएगा। ये ए एंड वन का रिजल्ट आपने एंड लॉ में पढ़ा है कि ए आता है, तो इस पूरे एक्सप्रेशन का रिजल्ट ए है बस। तो इसका मतलब बी की कुछ भी वैल्यू उससे रिजल्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ए की जो वैल्यू है वही रिजल्ट आने वाला है।
Simplify the expression using truth table. जैसे सेम एक्सप्रेशन है लेकिन इसका ट्रुथ टेबल मैंने बना लिया है, तो मुझे पता चल रहा है कि वन कब आ रहा है। जब ए की वैल्यू वन है तब वन आ रहा है, ठीक है, और ए की वैल्यू ज़ीरो है तब ज़ीरो आ रहा है। इसका मतलब इस एक्सप्रेशन का रिजल्ट ए है। बी बी के वैल्यू से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा इसके रिजल्ट को। अब चलिए, ये वो सवाल हैं जो प्रीवियस ईयर्स में आ चुके हैं, तो वीडियो को पॉज करके आपको आंसर करना है और कमेंट सेक्शन में देना है, और उसके बाद फिर मैं इसका सोल्यूशन बताऊंगा, तो उसको आप देखिएगा। अभी आप वीडियो को पॉज कर लीजिए और सॉल्व करिए। तो इसमें क्या बोला गया है बेसिकली कि कोई एक गेट है, आपको बताना है कि वो कौन सा गेट है। उस गेट में सिग्नल पास हो रहा है आ, लो, लो मतलब ज़ीरो। अब आप किसी में ज़ीरो पास कर रहे हो, ठीक है, और low into one of the inputs and the output is high. अब दूसरा जो भी होगा, दूसरा मुझे नहीं मालूम कुछ होगा, और उस पर ये गेट क्या कर रहा है, आउटपुट में दे रहा है हाई। तो ज़ीरो इनपुट हो रहा है और दूसरा कुछ भी हो, मतलब कि ज़ीरो ज़ीरो है तो भी वन आ रहा है और ज़ीरो वन है तो भी वन आ रहा है। ऐसा किस में होता है? ऐसा किस में होता है? ऐसा होता है NANDgate में, तो इसलिए इसका आंसर होगा NANDgate. ठीक, अगला सवाल है, ये आपको सर्किट दिया हुआ है, ये NIMCET 2018 में आया हुआ है, आपको बताना है इसका सही ऑप्शन क्या है। देख लीजिए सर्किट आपके सामने, अब इसका सही ऑप्शन आपको निकालना है। The output of the combinational circuit given below is. Video pause करिए, आंसर निकालिए और उसके बाद फिर मेरा आंसर सुनिए। तो बुलियन एक्सप्रेशन में आ, इसको करने की कुछ शॉर्ट ट्रिक भी हम लोग कर सकते हैं, पर पहले बुलियन फंक्शन हम लोग बना लेते हैं। जैसे कि यहाँ ए एंड बी हो रहा है, ठीक है, ये पहला वाला एंड गेट दिख रहा है हमको, दूसरा एक हमें दिख रहा है, आ, इसका एंड हो रहा है, आ, इसका एंड हो रहा है सी के साथ, ओके, है ना, ये सी के साथ हो रहा है, ए ए बी सी हो रहा है, ए बी का एंड यहाँ पे हो गया और जो रिजल्ट आया उसका ये सी के साथ एंड हो रहा है, ठीक है, और इसका एक्सॉर हो रहा है, ठीक है, एक्सॉर हो रहा है, किसके साथ हो रहा है एक्सॉर? तो ये आपको समझ में आया ये ये टर्म कैसे बनी? ये टर्म ऐसे बनी कि ये एक्सॉर ये वाला है, इसमें एक इनपुट आ रहा है यहाँ से, ये जो आउटपुट है ये कहाँ से आ रहा है, ए बी से आ रहा है, तो ए बी मैंने लिखा, और ये जो इनपुट आ रहा है ये इससे आ रहा है, इससे आ रहा है मतलब ये बी और सी का एंड हो रहा है, तो बी और सी का एंड हो रहा है। अब इस एक्सप्रेशन के इक्विवेलेंट कौन सा एक्सप्रेशन ये हमको फाइंड आउट करना है। तो देखिए हमको क्या करना चाहिए इस तरह के सवाल को सॉल्व करने के लिए, हम कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं, ए बी सी की कोई पर्टिकुलर वैल्यू ले लेते हैं जिसपे हम तीनों के चारों के रिजल्ट्स को ऑब्जर्व कर लें। अब देखो ए बी सी ये तो वन आ जाएगा, कोई भी एक भी वन होगा तो इसको मैं ज़ीरो कब ला सकता हूँ, जब बी की वैल्यू ज़ीरो हो। अच्छा, बी की वैल्यू ज़ीरो होगी तो ये भी ज़ीरो आएगा और ये भी ज़ीरो आएगा, ठीक है, अगर बी ज़ीरो होगा। पर और सी को वन रख दूं और ए को वन रख दूं तो इसका रिजल्ट वन आएगा और इसका रिजल्ट वन आएगा। तो पहले तो मैं इसमें चेक कर लेता हूँ, दो ऑप्शंस तो रिजेक्ट हो ही जाएंगे। तो मैंने इस पर रखा तो ये तो ज़ीरो हो गया, प्लस आ, ये ए बी हो जाएगा ज़ीरो, एक्स और बी सी हो जाएगा ज़ीरो, तो ये ज़ीरो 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 रिजल्ट, मतलब ए रिजल्ट नहीं है और डी रिजल्ट नहीं है। अब इन दोनों में अंतर करो, बी और सी में अंतर करो। बी और सी में अंतर करने के लिए मैं कर लेता हूँ, बी को कर लेता हूँ वन, बी को कर लेता हूँ वन, ठीक है, और बी को वन करने के बाद देखो अब इन दोनों को छोड़ दो, बस इन दोनों को देखना है। बी को वन कर दूंगा तो वन, लेकिन इधर पे C C bar C bar C को ज़ीरो लेता हूँ, ए को वन लेता हूँ, वन वन ज़ीरो। तो ये बी वाला क्या बन जाएगा, बी वाला बन जाएगा वन, और इसको भी ज़ीरो ले लेता तो तो भी ये वन बनता, ठीक है। और ये क्या बनता, हाँ इसको ज़ीरो ले लो, ए को ज़ीरो ले लो, तो ये ज़ीरो बन जाता। ओके, इससे हम डिस्टिंग्विश कर लेंगे कि कौन सा सही है। तो ये हो गया ज़ीरो एक्स और यहाँ ए और बी ज़ीरो बन जाएंगे, ज़ीरो एक्स और ज़ीरो, तो ये हो जाएगा ज़ीरो सर, तो ये आना चाहिए ज़ीरो, ज़ीरो आना चाहिए आंसर, ज़ीरो मतलब सी वाला, तो सी आंसर हो गया हमारा, ठीक। Which of the following expression does not represent exclusive NOR of X and Y? Exclusive NOR of X and Y. तो एक्सक्लूसिव नॉर किसको बोलते हैं? एक्सक्लूसिव नॉर इसको बोलते हैं, लास्ट वाले को, ठीक है। इस तरीके से, मतलब दोनों का इन्वर्ट करा आपने, फिर उसमें एक्सॉर कर दिया, this is called exclusive NOR. अगला सवाल है, आपको एक सर्किट दिया हुआ है, इसमें आपको बताना है इस फंक्शन का रिजल्ट क्या आएगा, इस आउटपुट का, इसका आउटपुट क्या आएगा, एफ की वैल्यू क्या आएगी। तो वीडियो को पॉज करिए, पहले आप ट्राई कर लीजिए, उसके बाद फिर मैं आंसर बताता हूँ आपको। देखो एक्स की वैल्यू आपको जो भी इनपुट आ रही है है ना, वही सेम इनपुट आपका जा रहा है एक्स और में। तो एक्स, एक्स और एक्स, मतलब दोनों सेम होंगे तो रिजल्ट तो ऑलवेज ज़ीरो आएगा ना, तो इसका रिजल्ट ऑलवेज ज़ीरो आने वाला है। और एक ज़ीरो हो गया और एक्स की वैल्यू जो भी थी वो यहाँ जा रही है, मतलब इधर एक्स की वैल्यू है। तो एक्स का आप एक्स और कर रहे हो ज़ीरो के साथ। अब इसमें क्या रिजल्ट आएगा, अगर एक्स की वैल्यू ज़ीरो हुई तो रिजल्ट ज़ीरो आएगा और वन हुई तो वन आएगा, तो मतलब इसका रिजल्ट आने वाला है एक्स, तो इसका रिजल्ट एक्स आएगा। और ये तो एक्स था ही, तो आप एक्चुअल में एक्स और एक्स कर रहे हो, ठीक है, जिसका रिजल्ट आपको मालूम है कि ज़ीरो ही आने वाला है, तो यस ऑलवेज ज़ीरो आने वाला है, इसलिए ए इसका आंसर होगा, ठीक है। ये 2019 में सवाल आ चुका है। अब हम लोग करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
इसको ट्राई करिए। चलिए आप लोगों ने कर लिया होगा try. If we can generate a maximum of four Boolean functions using n Boolean variables, then what will be the minimum value of n. तो इसको ना एक फॉर्मूला आप दिमाग में रखिए कि अगर हमारे पास n Boolean variables हैं तो हर एक बुलियन बुलियन वेरिएबल की या तो वैल्यू होगी ज़ीरो या वैल्यू वन होगी। तो हम बोल सकते हैं कि two power n possible combinations हो सकते हैं और हर कॉम्बिनेशन से जो बुलियन फंक्शन बनेगा उसकी कोई एक वैल्यू होगी। तो बुलियन फंक्शंस के कितने कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं, two power two power n, ठीक है। तो अगर आपको ये बात समझ में आई तो इसका मतलब है कि हमारे को दिया if we can generate a maximum of four Boolean function, मतलब टू की पावर टू की पावर एन ये है फोर, ठीक है, four maximum four Boolean functions generate कर सकते हैं अगर एन बुलियन वेरिएबल्स हैं तो। तो एन की वैल्यू क्या होगी, तो सिंपल सी बात है एन की वैल्यू वन होगी, तब तो टू की पावर टू होके फोर आएगा ना, तो इसका आंसर होने वाला है सी। अगला सवाल है, एज्यूम करिए x bar represent negation of x, the Boolean function is equal to, मतलब सिंप्लीफाई करके आपको बताना है, कर लीजिए वीडियो को पॉज करके, उसके बाद फिर आंसर लिखिए, फिर मेरा आंसर रिज्यूम करके देखिए। यहाँ पर लिखा हुआ है x bar y bar plus x y plus x bar y. इसको सिंप्लीफाई कैसे कर सकते हैं हम लोग, यहाँ पे y लिख सकते हैं x प्लस एक्स बार, और यहाँ y हो गया, ये x बार y बार है, तो ये चीज़ तो वन हो जाएगी, तो ये y बन जाएगा x bar plus x bar y bar plus y bar, ठीक है। अब इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं हम लोग, तो और अगर डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा दें, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं x bar plus y and y bar plus y, ठीक है। वाई बार प्लस वाई तो हो जाएगा वन, तो ये केवल बचेगा x bar plus y, x bar plus y is A, A option इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है। तो मुझे लगता है कि इतनी प्रैक्टिस से आपको आइडिया लग गया होगा किस तरह के सवाल आएंगे। कुछ जगह पे थोड़ा सा ट्रिकी हो जाते हैं, आप ऑप्शन से इन सवालों को अगर करेंगे तो थोड़ा फास्ट हो जाएगा। इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिए, थोड़ा प्रैक्टिस आपको कर लेना चाहिए ताकि आप फास्ट कैलकुलेशन इसमें कर सकें। बाकी वैल्यू पुट करके देखने वाला तरीका ज़्यादा बेटर होगा इसमें। मैंने इस नोट्स में ना कुछ और भी सवाल दिए हुए हैं इसके नीचे, उनको आपको करना रहेगा, वो मैं यहाँ डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, पर वो नोट्स में मिलेंगे आपको, तो वो सवालों को प्रैक्टिस करने के लिए आपको मेरे नोट्स डाउनलोड करने हैं। तो नोट्स कहाँ से डाउनलोड होंगे? वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आप देखिए, मैंने मेरे कोर्स का लिंक दिया हुआ है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहाँ से आप रजिस्टर करके अपने नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे। लेकिन वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, गुड बाय।